जिन छात्रों ने 2023 ईस्वी में बिहार बोर्ड से मैट्रिक या इंटर का एग्जाम पास किया है, उनको बड़ी बेसब्री से इंतजार है कि उनका marksheet kab aayega. तो ये आपका इंटर का या मैट्रिक का marksheet ओरिजिनल कब आएगा, स्कूल कॉलेज में कब से मिलना शुरू होगा, साथ ही साथ इस marksheet के साथ और क्या-क्या मिलेंगे और इस marksheet के लिए हमको क्या लेकर जाना होगा, इसके लिए पैसे लगेंगे कि नहीं लगेंगे, ये सारी जानकारी मैं आपको देने वाला हूं इस वीडियो में। सबसे पहली बात तो मैं आपको बता दूं कि marksheet के लिए कोई भी पैसा नहीं लगता है, ठीक है। ये बिहार बोर्ड की तरफ से ऐसा नहीं कि कह दिया गया कि हाँ भाई सौ रुपया ले लो, दो सौ रुपया ले लो, ऐसा कुछ नहीं है। पैसा लेने का कोई प्रावधान नहीं, कोई नियम नहीं है। तो अगर कोई स्कूल कॉलेज पैसा लेने की बात करता है तो समझिए कि यह धांधली है, अवैध वसूली है, इसका विरोध कीजिए आप। दूसरी बात कि अब हम इस marksheet को ओरिजिनल marksheet matric inter का लेने जाएंगे अपने स्कूल कॉलेज में, तो क्या लेकर के जाएंगे? तो आपका जो एडमिट कार्ड है वह ओरिजिनल लेकर के जाएं अपने स्कूल कॉलेज में, क्योंकि हो सकता है कोई स्कूल या कॉलेज आपको फोटो कॉपी लेके जाने पर आपका जो marksheet है ओरिजिनल इंटर का या मैट्रिक का वो ना दे, या फिर हो सकता है कि किसी और को अगर आप भेजते हैं, मान लेते हैं अपने पापा को भेजें, मम्मी को भेजें, भैया को, बहन को, किसी को भी भेजते हैं, तो हो सकता है कि उनको भी देने से मना किया जा सकता है। ये अथॉरिटी, ये अधिकार स्कूल कॉलेज वालों के पास है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है ना कि दुश्मनी में या फिर किसी को जो है ब्लैकमेल करने के लिए गलत नीयत से किसी और का भी डॉक्यूमेंट कोई और जाकर के और ले लेता है और बाद में फिर परेशानी होती है स्कूल वालों को भी और जिसका वो डॉक्यूमेंट था उस स्टूडेंट को भी परेशानी होती है। तो इसलिए कुछ कॉलेज वाले या स्कूल वाले क्या करते हैं कि जिसका डॉक्यूमेंट रहता है, marksheet रहता है, उसी को देते हैं, किसी और को नहीं देते हैं। अब तीसरी सबसे महत्वपूर्ण बात कि ये हमारा ओरिजिनल marksheet matric inter वाला आएगा कब स्कूल कॉलेज में। तो देखिए, स्कूल कॉलेज में आने का कोई फिक्स डेट नहीं होता, लेकिन पिछले दो तीन सालों पर अगर हम नजर डालें तो 2021 में भी जून महीने में आया था, 2022 में भी 7 जून को आया था, 10 के बाद बंटना शुरू हुआ। तो जब जून महीने में आ रहा है तो इस साल भी चांसेस हैं कि जून महीने में ही आएगा। तो जून महीने में आने के पीछे भी कारण है। कारण क्या है कि रिजल्ट तो आपका आ गया जल्दी, ठीक है, एडमिशन वैसे भी इंटर में शुरू होता है बिहार के अंदर तो 15 जून के बाद ही होता है, तो वैसे भी आपको पहले marksheet दे कोई मतलब तो है नहीं। अगर हम BA BSc BCom part one में एडमिशन की बात करें तो वो भी जून में ही शुरू होता है, इसलिए बिहार बोर्ड भी आराम से उस marksheet को प्रिंट करते रहता है और इसीलिए जून महीने में इस marksheet को, ओरिजिनल marksheet को आपके स्कूल कॉलेज में भेजा जाता है। अब होता क्या है कि ये स्कूल कॉलेज में डायरेक्ट नहीं भेजा जाता, ये हर जिले के डीओ ऑफिस में marksheet पहले आएगा। अब डीओ ऑफिस में जाएंगे कौन, तो आपके स्कूल वाले, आपके कॉलेज वाले, वो वहां से रिसीव करेंगे और वो रिसीव करके अपने कॉलेज में लेके आएंगे, स्कूल में लेके आएंगे, उसका पूरा रजिस्टर मेंटेन करेंगे, सारा रिकॉर्ड लिखेंगे, उसके बाद दो तीन दिनों के बाद बांटना शुरू करते हैं। तो अगर आप सोचें कि हम डायरेक्ट जाके डीओ ऑफिस से निकाल लें, डायरेक्ट जाके बिहार बोर्ड ऑफिस से निकाल लें, तो ये संभव नहीं है। आपको अपने स्कूल से ही मिलेगा, आपको अपने कॉलेज से ही मिलेगा। कितना भी अर्जेंट क्यों ना हो, आप पहले नहीं निकाल सकते। बिहार बोर्ड के ऑफिस में जाइएगा तो आपको वहां से नहीं मिलने वाला, ना ही डीओ ऑफिस से मिलने वाला है। जब तक आपके स्कूल कॉलेज में नहीं आ जाता तब तक आपको ये matric inter का ओरिजिनल marksheet मिलने वाला नहीं है। बहुत सारे फेक खबरें भी फैल रही हैं कि marksheet बंटना शुरू हो गया दो बजे से, तीन बजे से, ऐसा कुछ भी नहीं है। देखिए, marksheet कभी भी आता है तो पूरे बिहार के सभी स्कूलों में, सभी कॉलेजों में एक साथ आता है। अगर एक कॉलेज में आ गया मतलब सारे जिलों में पहुंच चुका है। तो इसलिए जैसे ही मेरे स्कूल में, मेरे प्लस टू स्कूल में आ जाएगा तो मैं आपको उसकी इन्फॉर्मेशन दूंगा, आपको कंफर्म इन्फॉर्मेशन मिलेगा। इसलिए इधर उधर की बातों में आपको कंफ्यूज नहीं होना है, इंतजार कीजिए, जून में आपका marksheet आ जाएगा।
अब एक सवाल और कि marksheet के साथ और क्या-क्या डॉक्यूमेंट मिलता है। तो marksheet चाहे वो इंटर का हो चाहे मैट्रिक का हो, इसके साथ आपको प्रोविजनल सर्टिफिकेट मिलेगा और migration certificate मिलेगा। यानी कि ये marksheet, प्रोविजनल सर्टिफिकेट और migration certificate, यह तीनों चीज़ें बोर्ड से प्रिंट होकर के आती हैं, बोर्ड से छप करके आती हैं। और स्कूल कॉलेज जो आपको है वो देता है दो चीज़ और, यानी कि एक अगर मैट्रिक के हैं तो एसएलसी यानी कि स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट जिसको टीसी भी कहते हैं, और अगर आप इंटर के हैं तो सीएलसी यानी कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट, ये हो गया। और एक आपको कैरेक्टर सर्टिफिकेट यानी आचरण प्रमाण पत्र कॉलेज बना कर देता है। तो तीन चीज़ें बोर्ड से छप के आ रही हैं, marksheet और migration certificate और फिर प्रोविजनल सर्टिफिकेट। और दो चीज़ें आपको अपने स्कूल कॉलेज से मिल रही हैं, सीएलसी या एसएलसी और कैरेक्टर सर्टिफिकेट।
तो फिलहाल इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं हम अगली वीडियो में।